हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनोज शर्मा जनक सिंह चौहान के साथ MJ CLASSES में। आज हम जो हमारा मिशन हंड्रेड नाम से जो सीरीज चल रही है उसके फिफ्थ पार्ट के अंदर हैं और फिफ्थ पार्ट में हम जो पोएम ले रहे हैं सबसे पहले वो है कीपिंग क्वाइट। तो इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं। The last line of the poem is, इस कविता की आखिरी लाइन है। अब इन ये चार लाइंस दे रखी है, इनमें से आखिरी लाइन कौन सी है? बहुत आसान क्वेश्चन है। डी हमारा आंसर होगा and you keep quiet and I will go, कि अब आप बिल्कुल शांत रहिए और मैं यहाँ से चला जाऊँगा। तो ये लास्ट लाइन में कवि कहता है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Man needs to learn a lesson from, मनुष्य को आवश्यकता होती है एक सबक सीखने की। तो किससे सबक सीखना है हमें? तुम्हारा आंसर होता है अर्थ, यानी कि हमें पृथ्वी से एक पाठ सीखना है। The poet wants to entire humanity to, कवि है वो क्या चाहता है पूरी की पूरी मानवता से। तो वो ये चाहता है कि सभी के सभी स्टिल यानी बिना हिले डुले और शांत हो जाएं। कवि केवल इतना सा ही चाहता है। Have no truck with death means, कि मौत के ट्रक ऐसा कुछ ना हो, यानी मौत के ट्रक नहीं चाहिए हमें। इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है कि have no association और डील विथ डेथ, कि ऐसा वास्तविक मृत्यु से मतलब नहीं है कि ये नो ट्रक विथ डेथ यानी मौत नहीं हो। इसका मतलब ये है कि वास्तविक मौत न हो, केवल हम शांत हों, अर्थात हम दिमाग में अपने शांति लेकर आए हैं। What does man threaten himself with, यहाँ पर जो एक व्यक्ति है वो अपने आप को किस चीज़ की धमकी देता है? तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो धमकी मिलती है वो होती है डेथ की, यानी मौत की। इसके अलावा भी अगर ये हम इस क्वेश्चन को आसान बनाना चाहें तो ये जो वर्ड्स हैं सुसाइड, बर्थ, रॉबरी, ये पूरी पोएम में कहीं पर भी नहीं आए, केवल डेथ शब्द उसमें कविता में प्रयोग में लिया गया है। तो वैसे भी हम आंसर आसानी से देख सकते हैं इसका बिना अर्थ लिए कि कविता में सिर्फ डेथ शब्द का जिक्र किया गया है, इसलिए हमारा आंसर होगा डेथ। क्वेश्चन नंबर छः, where would they be walking, कहाँ पर वे घूमेंगे या कहाँ पर घूमना चाहते हैं वो? तो हमारा आंसर होगा इन the shade, यानी कि छाया के अंदर वो अपने भाई बहनों के साथ घूमेंगे अगर सभी इंसान शांति के साथ जीते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि the types of wars the poet talks about are, कि यहाँ पर कुछ युद्धों के बारे में जो कवि है बात करता है, तो वो युद्ध कौन कौन से हैं? तो हमारा आंसर होगा green wars, wars with gas and wars with fire. इन तीनों ही वार्स के बारे में कविता में जिक्र किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट है, fisherman in the cold sea would not harm, तो जो मछुआरे हैं वो ठंडे समुद्रों के अंदर किस चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे? तो हमारा आंसर है वेल्स, वो वेल मछलियों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। दसवां है what kind of moment would it be when everyone is silent, कि वो किस प्रकार का समय होगा, किस प्रकार के क्षण होंगे कि जब सभी लोग साइलेंट यानी शांत हो जाएंगे। तो हमारा आंसर होगा, बी पेनफुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दस, what kind of a moment would it be when everyone is silent, कि जब प्रत्येक व्यक्ति शांत हो जाएगा तो ये किस प्रकार का समय होगा। तो ये जो समय है बहुत ही शानदार होगा, यानी कि हमारा आंसर होगा सी, एग्जॉटिक मोमेंट होगा। यहाँ पर इसका आंसर बी दिया हुआ है जो गलत है, क्योंकि ये जो बी वर्ड है पेनफुल, अनफॉरगेटेबल, टेरिबल, ये पूरी कविता में कहीं भी प्रयोग में नहीं लिए गए हैं और एग्जॉटिक प्रयोग लिया गया है। और इसके साथ ही ये भी कहा गया है कि जब हम शांत हो जाएंगे तो ये जो समय है बहुत ही शानदार होगा। तो हमारा आंसर होगा सी। ग्यारहवां देखते हैं, what symbol from nature the poet uses to prove that keeping quiet is not total inactivity. कौन सा प्रतीक, सिंबल यानी प्रतीक, आ, नेचर में हम देखते हैं इस कविता के थ्रू टू प्रूव, जिसमें कवि ने यह सिद्ध करने की कोशिश की है कि शांति का मतलब टोटल इनएक्टिविटी नहीं है, यानी कि संपूर्ण रूप से कोई कार्य करने से इसका तात्पर्य नहीं है। तो हमें जो उदाहरण दिया है उसने वो दिया है नेचर एंड अर्थ, इन दोनों के ही उदाहरण दिए हैं उसने, तो ये बिल्कुल सही है। हमारा आंसर होगा D. How will silence benefit the man and nature, कि जो साइलेंस है, चुप्पी है, वो किस तरह बेनिफिट देगी मैन यानी व्यक्ति को और प्रकृति को, किस प्रकार से बेनिफिशियल रहेगी। तो हमारा आंसर होगा डी, कि man will stop hurting nature, कि अगर सब साइलेंस हो जाएंगे, सब साइलेंट होंगे तो क्या होगा, व्यक्ति जो है वो प्रकृति को नुकसान करना छोड़ेगा। एंड बोथ, और फिर दोनों will heal themselves, फिर दोनों मिलकर अपने आप को, अ, अच्छा करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट, वाइल गैदरिंग साल्ट, नमक इकट्ठा करते समय, what will happen to them if he keep silent for a moment. तो जब नमक इकट्ठा करते हैं लोग, अगर वो साइलेंट हो जाएंगे तो फिर उस समय में वो क्या करेंगे। तो हमारा आंसर होगा D, he will think of the harm the salt is doing to his hands, कि जब वो नमक इकट्ठा करने वाले लोग शांत हो जाएंगे तो वो क्या सोचेंगे, अपने उन हाथों के बारे में सोचेंगे जो नमक से ख़राब हो गए हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा D. Question number 14, why is the poet asking everyone not to speak any language? तो जो पोएट है, कवि है, वो क्यों कह रहा है प्रत्येक व्यक्ति को कि वो किसी भी भाषा के अंदर नहीं बोले? तो हमारा आंसर होगा D, to avoid conflicts and misunderstandings, कि अपने मन में जो द्वंद्व चल रहे हैं उनको और गलत धारणाओं को हटाने के लिए कवि ऐसा कह रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, what would everyone feel at the exotic moment? प्रत्येक व्यक्ति उस महान क्षण के बारे में कैसा फील करेगा, ये क्या होगा कि वो अच्छा क्षण, अच्छा समय कौन सा होगा, उसमें क्या होगा? तो हमारा आंसर है यहाँ पर डी, स्ट्रेंज ब्लिसफुल वननेस, कि ये जो भावनाएं हैं, ये इमोशंस हैं, ये जो स्थिति है वो क्या होगी, स्पेशल स्ट्रेंज यानी विशेष अजीब प्रकार की आनंददायी स्थिति होगी, जिसको हम एग्जोटिक मोमेंट कहेंगे। 16, what will happen if there are no engines and no crowd, कि अगर किसी इंजन की आवाज़ नहीं हो, किसी भीड़ तंत्र की आवाज़ नहीं हो तो क्या होगा? तो क्या होगा? आंसर होगा हमारा D, it will create a perfect happy moment. ये जो स्थिति है ये एक परिपूर्ण रूप से आनंददायी स्थिति का निर्माण करेगी। What does the poet want people to do for one second? Poet क्या चाहता है लोगों से कि वो एक क्षण के लिए क्या कर दें? तो हमारा आंसर होगा डी, वो ये चाहता है कि to be silent and motionless, कि वो बिल्कुल शांत हो जाएं और बिना किसी क्रियाविधि के हो जाएं, यानी कोई काम करना छोड़ दें। तो कवि केवल इतना ही चाहता है कि सब शांत हो जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is always alive even everything seems to be dead और स्टिल, कि वो क्या चीज़ है जो हमेशा जीवित रहती है लेकिन वो दिखाई कैसी देती है, मृत या स्थिर। स्टिल का मतलब जिसमें कोई हलचल ना हो, तो वो हलचल बिना दिखाई देती है लेकिन फिर भी जिंदा होती है, तो वो कौन सी चीज़ है? तो बिल्कुल पहले की जैसे है कि वो चीज़ है D, earth and nature are always alive. पृथ्वी और प्रकृति हमेशा जिंदा होती है लेकिन वो दिखाई ऐसे देती है जैसे वो मृत हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the sadness in the poem that the poet speaks about? वो क्या दुख है जिसको कविता में बताया गया है पोएट के द्वारा, यानी पोएट कौन से दुख के बारे में बताता है पूरी कविता के अंदर? तुम्हारा आंसर होगा कि वो दुख ऐसा है Violence because of unthoughtfulness of the people, कि वो हिंसा जो किसके कारण होती है, लोगों की अनथॉटफुलनेस यानी कि ना समझी नादानी के कारण होती है, तो उस हिंसा को ये सबसे बड़ा दुख बताता है। तुम्हारा आंसर होगा A. Question number twenty, what should not be confused with total inactivity और डेथ। क्या चीज़ के अंदर कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, असमंजस किस चीज़ में नहीं होना चाहिए कि जिसका मतलब क्या है, टोटल इनएक्टिविटी, संपूर्ण रूप से इनएक्टिव यानी अस्थिरता या फिर डेथ, तो इसको क्या नहीं समझा जाना चाहिए। तो हमारा आंसर होगा डी, स्टिलनेस एंड साइलेंस। कि यहाँ पर डेथ का मतलब क्या है कि संपूर्ण रूप से स्थिरता और चुप्पी को नहीं समझा जाना चाहिए। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, not move our arms, what does this expression refer to. कि हमारी भुजाएं नहीं हिले, ये एक्सप्रेशन किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो हमारा आंसर होगा D, sitting still without any movement, चुपचाप बैठ जाना बिना हिले डुले, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कोई आर्म्स नहीं हिले, इसका मतलब शांति के साथ बैठना। क्वेश्चन नंबर बाईस है, what does number twelve represent. यहाँ पर जो बारह तक की गिनती है वो किस चीज़ को दर्शाती है, क्या मतलब है इस बारह नंबर का। तो हमारा आंसर होगा hours of the day and months of a year, कि एक दिन में और बारह महीने, ये सब इसका मतलब है, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं इसलिए। क्वेश्चन नंबर तेईस है, what is the essence और मैसेज ऑफ द पोएम, कि इस कविता का मूल भाव क्या है। तुम्हारा जो आंसर है वो होगा introspection and retrospection to be more peaceful and be in harmony. Introspection का मतलब अंतर दर्शन, यानी खुद के बारे में आंतरिक अच्छी तरह से जानना, अंदर की बातें। एंड रेट्रोस्पेक्शन, रेट्रोस्पेक्शन का मतलब है पुरानी यादें व वर्तमान। तो जब वर्तमान और पुरानी यादें, इसके अलावा अंतर्दर्शन, जब ये दोनों ही क्या हो जाएंगे, शांतिपूर्ण हो जाएंगे, तो ये क्या होंगे, बी इन हारमोनी। हारमोनी का मतलब है मधुर संबंध, यानी किसी के भी साथ मधुर संबंध कब बनाए जा सकते हैं, जब आपकी नीयत सही हो। इट मीन्स आपके पुराने एक्शंस, पुराने बातें, वो वर्तमान बातें तथा आपके आंतरिक दर्शन यानी आपके आंतरिक बातें अगर शांतिपूर्ण होगी तो उससे मधुर संबंध बनाए जा सकते हैं। यही इस पूरी कविता का मैसेज है, मोटो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the style of the poem symbolize that the poet used to write with. इस पोएम का तरीका जो है, what does क्या प्रदर्शित करता है, सिंबलाइज यानी प्रतीक बनाना, किस चीज़ के प्रतीक में ये कविता लिखी गई है, that the poet use to write with, जिसको कि पोएट ने यहाँ पर प्रयोग करते हुए लिखा है।
तो हमारा आंसर होगा डिज़ायर एंड होप, यानी कि हमारे दुनिया में या यूँ कहें इस संसार के अंदर अगर दुख हैं तो दुखों का कारण क्या है? सिर्फ इच्छाएं और आशाएं, कि जब इच्छा और आशा पूरी नहीं होती है तो हम दुखी होते हैं। तो यहाँ पर है कि किसी से इच्छा मत रखो, ओ सॉरी, किसी चीज़ की इच्छा मत रखो और किसी से आशा मत रखो। अगर ये दोनों चीज़ें हम नहीं रखते हैं तो इंसान ऑटोमेटिक ही सुखी हो जाता है। What does the title of the poem suggest? ये जो कविता का टाइटल है, शीर्षक है, वो हमें किस चीज़ के लिए सुझाव देता है? तो वो हमें सुझाव देता है मेंटेनेंस ऑफ द साइलेंस, कि हमें आ, बनाए रखनी चाहिए चुप्पी या शांति बनाए रखनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीसवां, what are the different kinds of wars mentioned in the poem? इस कविता में कौन कौन से युद्ध युद्धों के बारे में वर्णन किया गया है, कौन कौन से युद्धों के बारे में बताया गया है। तो हमारा पहला है इसमें वॉर अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, मानवता के प्रति युद्ध, बिल्कुल सही है, ये भी है। बी है वॉर अगेंस्ट नेचर, प्रकृति के प्रति युद्ध, बिल्कुल इसके बारे में भी बताया गया है। और सी है war with gases and fire, युद्ध किससे, गैस से एंड फायर और आग से लड़े जाने वाले युद्धों के बारे में भी बताया गया है। तो बिल्कुल इन सभी के बारे में बताया गया है। तो हमारा आंसर जो होगा वो होगा डी, ऑल these, कि इन सभी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which images in the poem show that the poet condemns और हेट वायलेंस? इस कविता में वो कौन सी कल्पनाएं हैं जिसमें जो कवि है वो क्या करता है, कंडेम्स यानी निंदा करता है, यानी जिन स्थितियों की कवि निंदा करता है या फिर वो हिंसा से नफरत करता है। तो इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं? तो पहला हम देखते हैं कि फिशरमैन नॉट हार्मिंग वेल्स, कि जो फिशरमैन है वो क्या नहीं करे, वेल्स को हार्म यानी नुकसान नहीं पहुंचाए, बिल्कुल कवि कहता है ये बात। सेकंड है wars leaving behind no survivors to celebrate, कि जो युद्ध होते हैं वो अपने पीछे किसी को जीवित नहीं छोड़ते। सेलिब्रेट यानी मनाने के लिए, अपनी खुशियाँ मनाने के लिए पीछे कोई जीवित व्यक्ति नहीं रहता। सी है poet's refusal to deal with death, कि जो कवि है वो संपूर्ण रूप से मौत का समर्थन नहीं करता है, मना कर देता है। तो बिल्कुल ये सब बातें होती है इस कविता में, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा D, all of these. Next question है twenty eighth, what does hurt hand refer to, कि वो क्या चीज़ है जो हाथ को नुकसान पहुंचाती है। कौन सी चीज़ें इस कविता में ऐसी बताई गई है जो हाथों को नुकसान पहुंचाती है? तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा D, growing insensitivity of man to pain, कि इंसान के अंदर बुरी भावनाओं का जन्म हो रहा है जो हमें क्या करती है, दर्द प्रदान करती है, यानी असंवेदनशीलता। सेंसिटिविटी बोलते हैं संवेदनशीलता, और उसका विलोम शब्द है इनसेंसिटिविटी, यानी कि मानव के अंदर संवेदनशीलता खत्म होती जा रही है जो कि दुखों का कारण है। तुम्हारा आंसर होगा D. What is the poet expecting from fisherman, कि जो मछुआरे हैं उनसे कवि क्या आशा करता है या क्या आशा रखता है। तो हमारा आंसर होगा C, to think and stop harming the fish, कि वो लोग सोचेंगे, किसके बारे में सोचेंगे, मछलियों को नुकसान नहीं पहुंचाने के बारे में सोचेंगे कि रोजाना शिकार भी जाते हैं तो कम से कम उसको रोक देंगे। यहाँ पर आंसर बी दे रखा है जो कि गलत है, क्योंकि ऐसा कहीं पर भी नहीं है पूरी पोएम के अंदर कि वो गहरे समुद्रों के अंदर मछली पकड़ने जाएंगे, इसलिए हमारा आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the poem the poet request us to count up to. इस कविता के अंदर जो कवि है वो हमसे रिक्वेस्ट करता है, विनती करता है कहाँ तक गिनने की, तो हमारा आंसर होगा बी, बारह तक गिनने की वो गुजारिश करता है। थर्टी वन है, इन डेथ there is, कि यहाँ पर जो मौत है उसका क्या मतलब है, तो मौत का मतलब है पीस, ये दिया गया है हमें इस कविता के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, we should not move our arms for, कि हमें कितनी देर तक अपने भुजाओं को नहीं हिलाना इस कविता में कवि के अनुसार। तो इसका आंसर होगा वन सेकेंड, केवल वो वन सेकेंड के लिए कहता है। अब यहाँ पर वन सेकेंड का मतलब है कुछ समय तक। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, what must come to the halt. तो यहाँ हाल्ट का मतलब है विराम, तो यानी कि कौन सी वस्तुएं हैं जिनमें विराम लगना चाहिए, ठहरना चाहिए कौन सी चीज़। तो यहाँ पर है engines, machines, factories, all of these. तो यहाँ पर इस तीनों चीज़ों ही रुकनी चाहिए, तो इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा D. The moments of stillness will be a moment. अब यहाँ पर आया कि वह मोमेंट, वह क्षण, वह समय जब सब स्थिर हो जाएंगे, सब रुक जाएंगे, तो ऐसा क्षण क्या होगा? तो ऐसे क्षण दुखी नहीं होगा, डिप्रेशन यानी तनावयुक्त नहीं होगा, बोरिंग बेकार नहीं होगा। तुम्हारा आंसर क्या होगा? तुम्हारा आंसर होगा बी, फैसिनेटिंग, यानी बहुत ही शानदार हो जा, हाँ हो जाएगा ऐसा समय। According to the poet what are the things that make noise. कवि के अनुसार वो कौन सी वस्तुएं हैं जो सबसे ज़्यादा प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण या शोर मचाती है। अब जनरली तो बॉयज़ भी शोर मचाते हैं, पीपल भी मचाते हैं, बसेज भी मचाते हैं, लेकिन यहाँ पर लाइन दी गई है कि अकॉर्डिंग टू the poet, यानी कवि के अनुसार कौन सी है। तुम्हारा आंसर होगा कवि के अनुसार मशीनें जो हैं वो सबसे ज़्यादा शोर मचाती है। Question number thirty six, constant doesn't do us any good. लगातार, अब यहाँ है लगातार, डजेंट अस कि हमारे लिए अच्छा नहीं है, तो लगातार कौन सी चीज़ अच्छी नहीं है हमारी? बैठना, पढ़ना, खेलना या फिर चलते रहना। तो यानी कंटिन्यूसली चलते रहना है सबसे बेकार है, थोड़ी देर के लिए हमें रुकना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the world outside is full of, कि बाहरी संसार भरा हुआ है life, activities, none of these या फिर ये दोनों। तुम्हारा आंसर होगा सी, कि बाहरी संसार में जीवन भी भरा हुआ है और काफ़ी सारे कामकाज भी भरे हुए हैं। तुम्हारा आंसर हो जाएगा सी, कि ये दोनों ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the earth can teach us to remain when everything seems to be dead. केवल पृथ्वी ही वो है जो हमें बता सकती है, हमें सिखा सकती है रहना। क्या रहना सिखा सकती है? When everything seems to be dead, जब प्रत्येक वस्तु मृत दिखाई दे, दुखी दिखाई दे, तो सिर्फ एक पृथ्वी ही ऐसी है जो हमें खुश रहना सिखा सकती है। यानी दुखों में भी सुखी केवल पृथ्वी में बना सकती है, इसलिए हमारा उत्तर होगा सी, चीयरफुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which language does the poet ask us to speak. कवि हमें कौन सी भाषा के अंदर बोलना, बोलने के लिए कहना चाहता है? तो हमारा आंसर होगा not any. वो साफ मना करता है कि हमें किसी भी भाषा के अंदर नहीं बोलना है, बस केवल चुप रहना है। Man can't understand themselves when threatened with, कि इंसान जो है वो कभी नहीं समझ पाता किसके भय को, थ्रेटन्ड यानी फियर्ड, कि वो जब भयग्रसित होता है या किस चीज़ के डर को समझ नहीं पाता, तो वो दर्द है या वो डर है डेथ का, मौत का डर वो कभी समझ नहीं पाता कि कब आने वाली है, इसका अंदाज़ा कभी नहीं लग पाता। तो ये चालीस क्वेश्चन थे हमारे इस पोएम से। अब नेक्स्ट पोएम लेते हैं, अ थिंग ऑफ ब्यूटी, एक सुंदरता की चीज़। देखते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि the endless fountain gets its immortal drink from, कि जिस अंतहीन जो झरना है, अमृत्व या यूँ कहें कि ऐसा ड्रिंक जिससे मर, आ, ये जो नश्वर शरीर है वो कभी ख़त्म नहीं होगा, ना अमरता का जो झरना है वो कहाँ से आता है? तो हमारा आंसर होगा हेवंस ब्रिंक, कि अमरता का झरना केवल और केवल हेवन यानी कि स्वर्ग के कोने से आ सकता है। तुम्हारा आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, immortal drink of the endless fountain is reference to, कि यहाँ पर जो अमृत्व का झरना है या अमृत्व का जो पेय पदार्थ है, अंतहीन झरना है वो, इसका क्या मतलब है? हमारा आंसर होगा A, the continuous flow of sacred और होली वाटर, कि पवित्र जल का लगातार बहाव ही इसका तात्पर्य है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, what are the things that are read और हर्ड बाय अस, वो कौन सी अच्छी चीज़ें हैं जो हमारे द्वारा पढ़ी जाती है और सुनी जाती है? तो सी है लवली टेल्स, यानी कि वो बहुत ही प्यारी प्यारी कहानियाँ, वो बातें या वो किस्से कहानियाँ जो हमारे हृदय को सुंदरता प्रदान करते हैं, या हमारी हृदय को खुशियाँ प्रदान करते हैं, वो सभी किस्से, कहानियाँ, बातें एक सुंदर वस्तु है। तो हमारा आंसर होगा C. The poet talks about grandeur, whose grandeur is talking about. Grandeur का मतलब होता है महिमा, महिमा मंडन हुआ है इसके अंदर, कविता के अंदर। तो वो कौन लोग हैं जिसकी महिमा मंडन हुआ है? तो यहाँ पर आंसर होगा पहला, डूम्स ऑफ माइटी डेड, जो महान मर चुके ऐसे लोग जिन्होंने बहुत अच्छे काम किए, जिसमें हमें महापुरुष और सैनिक, ये ऐसे लोग थे जिनकी इस कविता में महिमा मंडन किया गया है। तो यहाँ पर डूम्स का मतलब हो जाएगा कयामत का दिन, लेकिन यहाँ पर कयामत का दिन से मतलब है स्टोरीज। तो वो जो योद्धा थे, वीर वीर योद्धाओं के मरने की कहानियाँ, उसकी महिमा आज दिन तक ख़त्म नहीं हुई है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, what makes for itself a cooling covert against the hot season. वो क्या चीज़ है जो गर्मियों के लिए अपने लिए एक ठंडा ठंडी जगह बना लेती है। कोवर्ट का मतलब होता है एक ऐसा स्थान जहाँ बीच में घास उगी और उसके चारों तरफ से पानी बह रहा हो। तो ऐसा स्थान कौन बना लेता है? तो हमारे आंसर होगा कि ऐसा स्थान साफ बहने वाली नदियाँ बना लेती है। क्लियर रिल्स आर द, कि यहाँ पर साफ नदियाँ या साफ पानी की धाराएं, इसका मतलब क्या है? क्लियर रिल्स का मतलब, तो हमारा आंसर होगा स्ट्रीम्स ऑफ क्लियर वाटर, कि साफ पानी की जो धाराएं हैं वही इसका मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh, what is sprout a shady boon for sheep. कि यहाँ पर छायादार वस्तु शीप यानी भेड़ के लिए कौन सी चीज़ है? तो यहाँ पर जो आंसर होगा कि यहाँ पर जो छायादार वरदान है वो क्या है इसकी भीड़ के लिए? Trees and old and young, कि वो पेड़ जो छोटे बड़े बूढ़े सभी प्रकार के पेड़ हैं वो शीप के लिए एक वरदान साबित होते हैं, क्योंकि ये उसको छाया का वरदान प्रदान करते हैं। From our dark spirits is references to, कि हमारी डार्क अंधेरे युक्त जो आत्माएं हैं, ये यहाँ इसका क्या मतलब है कि हमारी अंधेरे युक्त ये आत्माएं, तो हमारे यहाँ पर मतलब है ए अवर डैम्पंड, डैम्पंड का मतलब नम, जिसमें पानी भरा हो या नम, नमी युक्त, तो हमारी जो आत्मा में नमी यानी दुख, एंड डिमोरलाइज्ड स्पिरिट्स, डिमोरलाइज्ड यानी पतित, जिसमें अच्छे गुणों का पतन हो चुका हो, तो हमारी जो पतित आत्माएं और नमी नमीयुक्त आत्माएं हैं वही यहाँ पर मतलब है कि डार्क स्पिरिट्स का मतलब हो आ, है। इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा ए। क्वेश्चन नंबर नौ है, all of the unhealthy means, सभी बेकार, अनहेल्दी जिसका स्वास्थ्य बिगड़ा हो, इसका मतलब क्या है? तुम्हारा आंसर होगा इल हेल्थ, यानी सभी का जब स्वास्थ्य बिगड़ जाए तो उसको हम एक वर्ड में बोलेंगे इल हेल्थ, यानी बेकार स्वास्थ्य।
क्वेश्चन नंबर टेन है spite of despondency refers to. यहाँ पर निराशा का मतलब क्या है? डेस्पोडेंसी का मतलब होता है निराशा। तो कविता के अंदर जो शब्द आया है निराशा, इसका क्या तात्पर्य है? तो इसका तात्पर्य है हमारा ए, सैडनेस एंड डिप्रेशन, यानी दुख और तनाव, यही इसका मतलब है। तुम्हारा आंसर हो जाएगा A. Every morning we all are, प्रत्येक सुबह हम सब करते हैं। तो ये एक लाइन ऐसी किसी कविता से उठाई गई है कि प्रत्येक सुबह हम क्या करते हैं, रेदिंग अ फ्लावरी बैंड, एक फूलों का जोड़ा गूंथते हैं या बनाते हैं। तुम्हारा आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर बारह है full of sweet dreams means. Full of sweet dream, अच्छे अच्छे सपनों से भरी हुई नींद का क्या तात्पर्य है? तुम्हारा आंसर हो जाएगा A, pleasant and peaceful sleep. Question number तेरह है beautiful things never pass into nothingness, कि सुंदर चीज़ें जो होती है कभी भी ख़त्म नहीं होती। मीन्स that they, इसका मतलब ये है कि, तो इसका मतलब ये है कि नेवर फेड अवे, कि उनके महत्व कभी भी कम नहीं होता। तुम्हारा आंसर हो जाएगा B. According to the poet a thing of beauty is, poet के अनुसार एक सुंदर चीज़ होती है। तो हमारा आंसर होता है कि एक सुंदर चीज़ हमेशा के लिए आनंद प्रदान करने वाली होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है how does beauty help us when we are grief stricken, कि हमें जो सुंदर चीज़ होती है या सुंदरता हमें किस प्रकार से सहायता प्रदान करती है जब हमारे अंदर दुख होता है या हम दुख में जकड़े हुए होते हैं, तो हमें सुंदर चीज़ें किस प्रकार से सहायता प्रदान करती है। तो हमारा आंसर होगा by giving a ray of hope. कि नेक्स्ट क्वेश्चन है sixteen, what remove pall from our life, वो क्या चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी से हटा देती है एक कवर को, जो दुखों का कवर होता है वो क्या चीज़ है? तो वो चीज़ है नेचर्स ब्यूटी, की प्राकृतिक सुंदरता हमारी दुखी आत्माओं से दुखों का जो कवर है उसको हटा देती है। What is the effect of immortal drink, कि वो जो झरना है वो पेय पदार्थ है जो कभी ख़त्म नहीं हुए ना, अमृत्व का जो पेय पदार्थ है उसका क्या प्रभाव होता है? तो हमारा आंसर होगा इमेंस जॉय एंड हैप्पीनेस, यानी हमेशा रहने वाली खुशी और आनंद, इस चीज़ से ये इसका प्रभाव होता है। तो हमारा आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है व्हाट डज इमोर्टल मीन, कि यहाँ पर जो इमोर्टल हुआ आया है, हमेशा अमरता वाला जो शब्द आया है उसका क्या मतलब है? तो हमारा आंसर होगा डी, नेवर एंडिंग और एंडलेस, जिसका अंत कभी नहीं हो, ये होता है इसका मतलब इमोर्टल का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है what is the endless fountain of immortal drink, कि ये व्हाट इज़ एंडलेस, वो क्या चीज़ है जो अंतहीन है इस कभी नहीं uh, ख़त्म होने वाले ड्रिंक की। तो हमारा आंसर होगा रिवर्स, फ्लोइंग स्ट्रीम्स, सनलाइट, कि ये जो रिवर्स है उस नदियाँ भी कभी ख़त्म नहीं होगी, फ्लोइंग स्ट्रीम बहती हुई झरने भी कभी ख़त्म नहीं होंगे, और ये धूप ये भी ख़त्म नहीं होगी। अगर ये तीनों चीज़ें ख़त्म होगी कभी तो उस दिन मानव जाति या मानव सभ्यता भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये जो तीनों चीज़ें हैं ये हमारा आंसर होगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी कि ये तीनों ही चीज़ें सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है why do we need sweet dreams, health and quiet breathing, कि हमें मधुर सपनों की आवश्यकता क्यों है, हेल्थ यानी अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकता क्यों है और अच्छी सांस लेने की आवश्यकता क्यों है, शांति के साथ सांस लेने की ज़रूरत क्यों है। पहला है to have a healthy mind and body, एक अच्छा शरीर और मस्तिष्क रखने के लिए हमें इसकी ज़रूरत होती है। बिल्कुल सही है, इन दोनों चीज़ें के लिए हमें अच्छी तरह नींद होना ज़रूरी है। बी है टू हैव साउंड स्लीप, गहरी नींद के लिए ये चीज़ें ज़रूरी है, बिल्कुल है। तीसरा है to have peace and happiness, खुशी और शांति के लिए ये ज़रूरी है। तो ये सभी चीज़ें हमें आवश्यकता होती है या हमें आवश्यक है ये सब चीज़ें इन सब चीज़ों के लिए। तो हमारा आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है write the phrase which means it is immortal. वो फ्रेज बताइए जिसका मतलब होता है कि ये अमर है, ये कभी ख़त्म नहीं होगा। तो हमारा इसमें है कि it will never pass into nothingness. ये लाइन जो है वो हमारी पोएम में से ली गई है, पोएम में लाइन है जिसका मतलब होता है कि ये चीज़ कभी ख़त्म नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, how does a thing of beauty provide shelter and comfort, कि जो सुंदरता की चीज़ें होती है किस तरह से शरण और आराम देती है, यानी कौन कौन से कामों के द्वारा ये हमें दोनों चीज़ें प्रोवाइड करवाती है। तो पहला है by giving a sense of joy and happiness, by removing pain and suffering. तो ये हमें आनंद भी देती है और हमारे दुख भी हटाती है, बिल्कुल ही दोनों चीज़ें हमें देती है। तीसरा है लाइक ए बावर, एक फूलों के कुंज के समान भी ये हमें खुशियाँ देती है, तो बिल्कुल ये भी सही है। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ these, यानी सभी चीज़ें हमें ये सुंदर चीज़ें प्रदान करती है। नेक्स्ट देखते हैं, do we experience things of beauty only for a short time, क्या हमें सुंदर चीज़ों का अनुभव कुछ समय के लिए ही होता है? तो हमारा आंसर होगा डी कि नहीं, ऐसा नहीं है। They make lasting impression of happiness, कि वो अंत तक अपना प्रभाव बनाए रखती है। What is beauty in Keats opinion, कि जो कीट्स है ये लेखक पोइट है, इसके अनुसार इसके ख्याल में असली सुंदरता क्या है? तो हमारा आंसर होगा ए जॉय फॉर एवर, हमेशा का जो आनंद है वही असली सुंदर वस्तु है। What is the endless fountain in what is its effect, कि वो अंतहीन झरना कौन सा है, क्या है, और व्हाट इज़ इट्स इफेक्ट, और इसका असर क्या होता है। तो हमारा आंसर होगा I think of beauty is endless fountain and it gives happiness, कि वो अंतहीन झरना है, खुशी या सुंदर वस्तुएं वो अंत, अंतहीन झरना है और ये हमें खुशियाँ प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the message of the poem, इस पोएम का क्या मैसेज है? तो देखते हैं, ब्यूटी नेवर फेड्स, कि जो सुंदरता है वो कभी ख़त्म नहीं होती, बिल्कुल सही है, ये भी इसका संदेश है। ब्यूटी लिफ्ट्स स्पिरिट्स हाई, कि जो सुंदर वस्तुएं तो हमारे जो सुंदर वस्तुएं हैं वो हमारी आत्माओं को ऊपर उठाती है, दुखों से ऊपर उठाती है, बिल्कुल ये बात भी सही है। और क्या चीज़ें हैं वो भी देख लेते हैं। और तीसरा दिया है इसमें beauty is a joy for ever, कि सुंदरता क्या है, हमेशा रहने वाला एक आनंद होता है। और चौथा है ऑल ऑफ these, कि ये सभी चीज़ें सच हैं, तो बिल्कुल ये सभी चीज़ें सच हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा डी। सत्ताईसवें, what are the things of beauty mentioned in the poem, कि वो कौन कौन सी वस्तुएं हैं जो इस कविता में बताई गई हैं। सन एंड मून बिल्कुल सही है, यंग ट्रीज एंड स्ट्रीम्स बिल्कुल ये भी बताया गया है, फ्लावर्स ये भी बताए गए हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, कि ये सभी चीज़ें इस कविता के अंदर बताई गई है। क्वेश्चन नंबर 28 है, from where has this poem a thing of beauty been taken, कि ये जो कविता है वो कहाँ से ली गई है, कौन सी किताब से ली गई है। तो हमारा आंसर होगा फ्रॉम कीट्स वर्क, कि ये कीट्स के द्वारा लिखी हुई किताब एंडोमियन अ पोएटिक रोमांस, इस किताब, ये नाम है किताब का, तो इस किताब से ये एक छोटा सा उद्धरण लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, what circumstances make man unhappy, कि एक इंसान को वो कौन सी परिस्थितियां हैं जो दुखी करती हैं। तो हमारा आंसर होगा डी, टेंडेंसी ऑफ होपलेसनेस, कि प्रवृत्ति किसकी, होपलेसनेस, यानी कि जब हमें कोई आशा ना हो तो आशाहीन, आशाहीन होने की प्रवृत्ति इंसान को दुखी रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why do we need a flowery band, कि हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है एक फूलों के गुच्छे की या फूलों के बंधन की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। तो हमारा आंसर होगा to have a strength and joy, कि हमारे मन के अंदर ताकत और आनंद प्राप्त करने के लिए, और in spite of all sadness, सभी प्रकार की दुखों से दूर रहने के लिए हमें इन इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारा आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, why are our spirits referred as a dark, कि हमारी जो आत्माएं हैं वो एक अंधेरे के समान क्यों बताई गई है। तुम्हारा आंसर होगा because of sadness and disappointments, ऐसा इसलिए है, ऐसा दुखों के कारण और तनाव के कारण या निराशाओं के कारण होता है। तुम्हारा आंसर होगा डी। उनतीसवां है, what does poet mean by some shape of beauty, कि जो कवि है उसका क्या मतलब है यहाँ पर कुछ ऐसी आकृतियाँ जो बहुत सुंदर है। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा C, beautiful objects that give happiness, ऐसी सुंदर चीज़ें जो हमें खुशियाँ प्रदान करती हो, सिर्फ वही सुंदरता की अच्छी आकृतियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do beautiful things give us, कि हमें सुंदर चीज़ें क्या देती है। तो हमारी सुंदर जो जो चीज़ें होती है वो हमेशा हमें शांति प्रदान करती है। तो हमारा आंसर होगा डी। वी हैव डेवलप्ड, कि हमने विकसित कर लिया है। तो क्या विकसित कर लिया है हमें? अनहेल्थी वेज, कि जो बेकार के तरीके हैं, जो जिसे हमें स्वास्थ्य प्रदान नहीं होता है ऐसे तरीके, हाँ बिल्कुल ऐसे तरीके हमने विकसित कर लिए हैं। ग्लोमी वेज, ऐसे तरीके जिनसे हमें दुख मिलते हों, दर्द मिलते हों, बिल्कुल हम सब ऐसा ही काम कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू पोइट, यानी कविता के अनुसार ये सब हम कर रहे हैं। तुम्हारा जो आंसर होगा होगा सी बोथ, यानी कि ये और ये दोनों ही चीज़ें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a thing of beauty gives us a sleep full of, कि एक जो सुंदर चीज़ है वो हमें नींद देती है अच्छी, किस चीज़ से भरी हुई? तो स्वीट ड्रीम यानी अच्छे अच्छे सपनों से भरी हुई नींद हमें प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है a thing of beauty is forever, कि जो एक सुंदर चीज़ है वो हमेशा हमेशा के लिए आनंद प्रदान करती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा D. What makes our lives unpleasant, वो क्या चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी को दुखी करती है? तो हमारा आंसर होगा सैडनेस, दुख, बिल्कुल। इवल नेचर, कि हमारी जो ख़राब प्रवृत्ति, और अनहेल्दी वेज, और अस्वास्थ्यकर जो रास्ते हैं, तरीके हैं, वो हम सबको दुखी करते हैं। तो ये बिल्कुल सही है, तीनों चीज़ें हमें दुखी करती है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा all all the above. Question number पैंतीस है और लास्ट क्वेश्चन है इस पोएम का, trees provide a shady boon for, पेड़ पौधे हैं वो प्रदान करते हैं शेडी छायादार वरदान, यानी कि उनकी छाया प्रदान करते हैं। तो ये किनको करते हैं छाया? यहाँ पर बर्ड्स दे रखा है, ये भी सही है, क्रोज, काइट्स, इन सबको प्रदान करते हैं, लेकिन जो हमारी कविता है उसके अंदर सिर्फ शीप के लिए आया है, इसलिए हमारा आंसर जो होगा वो डी होगा, बी नहीं होगा अकॉर्डिंग टू द पोएट, क्योंकि जो कविता है उसमें शीप का ही वर्णन है, इनका वर्णन नहीं है। अब नेक्स्ट पोएम है उसका हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के बारे में अपने कमेंट्स ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।